Hello friends, welcome to Divya's kitchen. Friends, आज की रेसिपी ना है तो बड़ी सिंपल, बड़ी कॉमन, सबको बनानी आती है, सबके घरों में बनती है, और वो है hari chutney. इसमें ऐसा स्पेशल क्या है जो मैं आपके साथ शेयर करूं? मैं आपके साथ आज वो सारे टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करूंगी जिससे इस चटनी का हरा रंग भी बना रहेगा और इसका फ्लेवर तो इन्हांस होगा ही, और साथ में आप इसको लंबे टाइम तक स्टोर कर सकते हैं। टेक्सचर आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, बिल्कुल ऐसा ही रहेगा। आराम से आप इसे फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं लंबे टाइम तक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज मैं शेयर कर रही हूँ कि मैं इसे कैसे बनाती हूँ। सबसे पहले हमने यहाँ पर पुदीना और हरा धनिया लिया है। इसमें धनिए की क्वांटिटी ज़्यादा होगी, पुदीने की कम होगी, क्योंकि पुदीने का फ्लेवर स्ट्रॉन्ग होता है ना, इसलिए हम उसको कम लेंगे क्वांटिटी में। ठीक है, इसे अच्छे से आपको धोना होगा क्योंकि इसमें मिट्टी बहुत होती है कई बार, तो इसे अच्छे से धो लीजिए आप। इसे मैंने धोकर ना छन्नी में रख दिया था, एक्सेस वाटर निकल गया। अब ये कुछ बेसिक सी चीज़ें हैं जिसमें है प्याज, जिंजर गार्लिक है और कच्ची अम्बी लीजिएगा आप, सीज़न है तो ज़रूर डालिए। हरी मिर्च है, नींबू है, जीरा है, रायता बूंदी है, चीनी है। अभी आगे चल के मैं आपको बताऊंगी कि कहाँ कहाँ कौन कौन सी चीज़ यूज़ करनी है। सबसे पहले एक ग्राइंडिंग जार लेंगे और इस जार में ना हम वो पहले वो चीज़ें पीसेंगे जो सॉलिड हैं, जो थोड़ी हार्ड होती हैं, जैसे कि प्याज होता है, अदरक है, लहसुन है, अम्बी है, हरी मिर्च है। इसे हम वो सब चीज़ें हम इकट्ठे पहले पीसेंगे। शुरू में ही ना हम धनिया पुदीना पत्ता, जो हरा पत्ता होता है ना जिसकी वेजिटेबल्स होती है, वो नहीं डालते हम, क्योंकि वो जितना चर्न होंगी उतनी ही जल्दी वो काली पड़ जाएंगी बनने के बाद, इसलिए वो सबसे लास्ट में डालेंगे। तो ये सबसे पहले हमने इनको पीस लेना है क्योंकि ये पीसने में पत्ती से थोड़ा ज़्यादा टाइम लेंगे। लीजिए अब इसको पीस लेते हैं। ये देखिए बड़े आराम से चर्न हो गई हैं ये। ये देखो पानी डालने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि प्याज ने भी अपना पानी छोड़ दिया है, तो वो उसी पानी में ये आराम से पेस्ट हो गया। अब ठीक है जी, ये तो हो गई तैयार हमारा पेस्ट। अब इसमें डाल रही हूँ मैं रायता बूंदी। रायता बूंदी ना इसका जो एक्सेस वाटर है वो एब्जॉर्ब कर लेगा। अब इसमें मैंने धनिया पुदीने की डाल दी है पत्तियाँ सारी। मेरा जार छोटा था इसलिए मैं पार्ट्स में डाला है, आपका जार बड़ा आप सारा डाल दीजिए। ये देखिए इसमें भी पानी की अगर ज़रूरत महसूस हो तो एक एक दो दो चम्मच करके डालिएगा क्योंकि इसमें ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है जी, अब ये मैंने दूसरा पार्ट है ना वो मैंने डाला है इसमें, और साथ में हम सीजनिंग कर रहे हैं जिसमें हमने डाली है चीनी, अजवाइन, आप हींग भी डाल सकते हैं, बहुत अच्छा अमेजिंग फ्लेवर आता है उसका। काला नमक, नॉर्मल वाइट सॉल्ट की बजाय काला नमक डालिए, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, बड़े बेसिक से मसाले हैं, घर में आपको आराम से मिल जाएंगे। स्पाइसी ज़्यादा पसंद करते हैं काली मिर्च डाल दीजिए। अभी नींबू का रस और ये है दही, दो चम्मच दही के। दही इसको एक फ्लेवर भी देगा और इसको हरा रंग भी देगा और इतना अच्छा रंग आएगा ना इस दही को डालने से, तो आप ज़रूर डालिएगा।
ठीक है, ये देखो जी, अभी आराम से ना हमने इसको पीस लेना है। फिर पानी की ज़रूरत महसूस हो तो एक दो चम्मच करके ही डालिए, ज़्यादा पानी इसमें बिल्कुल मत डालिए, क्योंकि हमें इसका एक टेक्सचर थोड़ा एकदम रनी नहीं करना है, थिक ही रखना है। ये देखिए इतनी बढ़िया चटनी बनके तैयार होती है ना इस तरह से, क्योंकि हमने कुछ चीज़ें ऐसी डाली हैं जो आप शायद रेगुलर नहीं डालते होंगे, जैसे कि मैंने इसमें बूंदी डाली है, दही डाला है, अब अब रॉ अम्बी डाली है, कच्ची अम्बी डाली है। अगर कच्ची अम्बी नहीं है ना, आपको नहीं मिलती है, तो आप इसमें अमचूर पाउडर, अनारदाना वो डाल सकते हैं खटाई के लिए, या आप नींबू की क्वांटिटी आप बढ़ा दीजिए। और नींबू भी इसको हरे रंग को मेंटेन रखने में हेल्प करता है। देखिए अब टेक्सचर देखिए चटनी का कितना बढ़िया टेक्सचर आया है। और आप इसे आराम से ग्लास के जार में, प्लास्टिक के जार में, फ्रिज में आप इसे स्टोर करके लंबे टाइम तक रख सकते हैं। इसका रंग भी इसी तरह रहेगा और इसका टेक्सचर भी इसी तरह रहेगा। और आपको इतना अमेजिंग फ्लेवर मिलेगा ना इस चटनी से कि आप एक बार ना इसे ट्राई ज़रूर करना। और अब आप आराम से बैठिए और इसको देखिए कैसे बनाया है मैंने, और आप वो फटाफट इंग्रेडिएंट्स ऑर्डर कीजिए और बना लीजिए चटनी, और अपने एक्सपीरियंसेस Divya's Kitchen में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तब तक के लिए thank you, thanks for watching Divya's Kitchen.